आज हम आज बड़ा इम्पोर्टेंट रूल हम करने जा रहे हैं। हाफ लेटर जो देवनागरी में लिखा होता है, संयुक्त शब्द रूल, शारदा कंजंक्ट रूल इसको हम कहेंगे। बहुत महत्वपूर्ण है ये कंजंक्ट रूल। जो संयुक्त शब्द होते हैं जिसमें हाफ लेटर होता है हिंदी में, वो कैसे हम लिखते हैं Shardalipi में। एक्चुअल में Shardalipi में हाफ लेटर का कंसेप्ट बिल्कुल नहीं होता है। कोई ऐसा लेटर नहीं है Shardalipi में हा, जो हाफ लिखा जाए। तो फिर हाफ लेटर हम कैसे लिखते हैं, पहले हमें ये समझना है। सपोज मैं एक वर्ड लेता हूं, इस पर मैं समझाने की कोशिश करता हूं। I am taking simple कोई वर्ड लेते हैं। सपोज अंत में स्टार्ट करता हूं यहां से, देवनागरी में अंत मैंने लिखा, न यहाँ पर आधा है और त यहाँ पर उसके बाद फुल है। जब इस, चूंकि मैंने पहले ही आपको कहा कि Shardalipi में हाफ लेटर का कंसेप्ट बिल्कुल नहीं होता है, तो इस हाफ लेटर को हम कैसे लिखेंगे? Shardalipi में इस हाफ लेटर को हम हमेशा फुल लिखते हैं और जो इसके बाद वाला लेटर है ये इसके नीचे लिखा जाता है। मतलब इन Shardalipi हाफ लेटर जो देवनागरी में होता है that is written full, and the letter which is following that half letter in Devanagari it is written below that letter. अब जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूं यहां पर समझने के लिए। सपोज यहां पर अगर इस इसको हम लिखेंगे तो अ, पहले अ तो पूरा है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, हमने अ लिख लिया। अब न चूंकि हाफ है, इसको हमने फुल लिखना है Shardalipi में, मैंने ये फुल लिख लिया। अब त जो लिखना है वो इसी लेटर के नीचे लिखना होगा। अब वो नीचे कैसे लिखेंगे उसके लिए रूल है। पहले आपको ये समझना है, यहां पर लिखेंगे इस जगह पर, अब इस जगह पर इसको लिखेंगे त को। वो कैसे लिखेंगे वो मैं अभी बताऊंगा। अब मैं लिख के रखता हूं, तो is written like this, basically it is यहां से और यहां से, वो मैं दिखाऊंगा अभी आगे, वो रूल है। पहले आपको ये समझना है, जब भी हाफ लेटर को लिखना होगा देवनागरी में, ये Shardalipi में, it is written full and जो लेटर इसके बाद फॉलो करता है that is written below that letter. अब बिलो किस जगह पर लिखना है उसके लिए अब रूल्स है।
अब मैं पहला रूल इसमें बताता हूँ, तीन रूल्स हैं। जो हम बिलो वाला लेटर है वो हम कैसे लिखेंगे। अब तीन ऐसे रूल्स हैं जो आपको अब याद रखना है। पहले ये कि हाफ लेटर को हम Shardalipi में फुल लिखते हैं और जो उसके बाद वाला लेटर उसके नीचे लिखते हैं। अब मान लीजिए जो बॉटम लेटर है, सपोज पहला रूल है, अगर bottom letter, if bottom letter has no shirorekha, जो हमें नीचे लिखना है, अगर उसकी अपनी कोई अपर लाइन नहीं है, हैज नो शिरोरेखा, तो वो कैसे लिखेंगे हम? तीन रूल्स आएंगे, तीन कंडीशंस आएंगे। जो नीचे वाला लेटर हमें लिखना है उसकी या तो कोई शिरोरेखा नहीं होगी। दूसरा रूल आएगा, if bottom letter touch the shirorekha at one point, वो मैं बताऊंगा अभी। टच the shirorekha at one, shirorekha है एक जगह पर अपनी शिरोरेखा के साथ टच करता है एट वन पॉइंट, ठीक है ना। पहले में तो कोई नहीं, शिरोरेखा ही नहीं थी। दूसरे में अगर जो नीचे वाला लेटर लिखना है, अगर उसमें शिरोरेखा है और एक जगह, जैसे त होगा, जैसे न होगा, जैसे ज होगा, Shardalipi में देखना है क्या उस, अभी मैं जैसे नीचे वाला लेटर अगर त होगा तो एक जगह पर अपनी शिरोरेखा से कनेक्टेड है, न होगा नीचे वाला लेटर एक जगह से है, जो एक एक जगह से, जैसे फ है एक जगह से कनेक्टेड है। इससे पहला वाला सपोज प है नीचे आ रहा है तो कोई नहीं है, घ आ रहा है तो कोई नहीं है, श आ रहा है तो कोई नहीं है। ऐसे लेटर्स एक जो नीचे हम, क्योंकि हाफ लेटर तो हमें पता है फुल लिखना है, अब हमें उसके बाद वाले लेटर को नीचे लिखना है, उसके लिए हमने रूल समझना है। यह होगा दूसरा रूल। और तीसरा रूल इसका ये भी आएगा, थर्ड रूल आएगा इसका, थर्ड रूल जो है इसका वो आएगा, अगर bottom letter, if bottom letter has more than one point of contact, ये बॉटम लेटर जो नीचे आप लिखना है has more than one point of contact with shirorekha, point of contact with shirorekha, with its shirorekha, with its upper line, जैसे श आएगा तो श अगर हम देखेंगे, श को Shardalipi में ऐसे लिखते हैं तो दो जगहों पर अपने से कनेक्टेड है। जो दो दो लेटर से या दो से ज्यादा जगहों पर कनेक्टेड है, ऐसे लेटर्स की बात मैं कर रहा हूँ, राइट। ये अभी एग्जाम्पल से समझ आ जाएगा। तो we are having three rules. पहले हमें ये समझना है कि Shardalipi में हाफ लेटर नहीं लिखते, हाफ लेटर को फुल लिखना है, वो तो इजी है। न यहाँ पर न फुल लिखा। अब जो न के बाद लेटर है वो कैसे लिखना है वो हमने देखना है। जैसे यहाँ पर मैं एग्जाम्पल देता हूँ पहले में, जैसे हमें मैं सिंपल अभी देता हूँ, वर्ड नहीं बताऊंगा। सपोज स म लिखना है, स और म आएगा, इसको हमने लिखना है, या श प लिखना है, श प लिखना है, राइट। तो इसको हम कैसे लिखेंगे, क्योंकि ये पहला है, क्योंकि स जो है, स तो फुल लिखना है, स में तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। Half is written full in Shardalipi लिख लिया हमने फुल, राइट। थोड़ा बड़ा लिखता हूं, स is written full, हमने इसको फुल लिख लिया। अब इसके, इसको स को फॉलो करता है म। अब हमें पता है कि म जो है, जब हम Shardalipi में म लिखते हैं, म की कोई शिरोरेखा है ही नहीं, म is like this. अब रूल यहाँ पर, अगर बॉटम लेटर जो म है जिसकी शिरोरेखा नहीं है, ऐसा लेटर आ जाएगा that is always written on the right side of this letter. देखो ये जो लाइन है, ये जो लाइन है, इसके राइट साइड में म ऐसे लिखना है। जो ये लाइन थी इसके राइट साइड में लिखना है, ये रूल है। अगर ऐसा कोई लेटर नीचे जो लिखना है, नीचे कब लिखेंगे, जब हाफ लेटर का कंसेप्ट है, हाफ लेटर को फुल लिखेंगे and the letter following this half letter is written below. तो जो बिलो लेटर अगर शिरोरेखा बिल्कुल नहीं है तो राइट साइड में लिखना है। अब सपोज श प लिखना हमने, इसको कैसे लिखेंगे, श, ये तो आधा है तो ये फुल लिखेंगे। अब इसको प लिखना है, प हमें पता है, प में शिरोरेखा है नहीं तो राइट साइड में ही लिखना पड़ेगा, तो यहां से ही लिखना पड़ेगा, श प, राइट। सो अगर कोई भी लेटर अगर हाफ है तो हमें सपोज र ग है, आधा र है, एक और दिखाता हूं, सपोज।
र ग है, र इज़ हाफ़ here, इसको लिखना है। ऑल्दो ये वाले अलग भी दिखाऊँगा मैं। पहले र आधा है तभी तो ऊपर आया है, तो र मैंने फुल लिखा। अब ग लिखना है तो वो राइट साइड में। ये पहला रूल है। If bottom letter जो है, if bottom letter has no shirorekha, it is written on the right side. ये पहला रूल था। Now rule number second, if bottom letter touches the shirorekha at one point, अगर बॉटम लेटर शिरोरेखा के साथ एक जगह पर अटैच्ड है तो that is written exactly below, बिल्कुल बिलो द टॉप लेटर, और अपनी कोई शिरोरेखा नहीं होनी चाहिए इसकी, इसका ध्यान रखना है। सपोज मैं लिखूँगा च न, च और न, मैं लिखूँगा सब त न लिखना है। मैं भी सिंपल बता रहा हूं, फिर हम वर्ड्स बताएँगे। अब च लिखेंगे, च is written like this, it is च, करेक्ट, लिख लिया च। अब न लिखना है। अब न जो है, न इज न, न एक जगह पर अटैच्ड है तो it is written exactly below it, मगर इसकी कोई अपनी शिरोरेखा नहीं होनी चाहिए, like this, without its own shirorekha. सब त न लिखना अब सिंपल अब हो गया। त बिल्कुल नीचे, स्ट्रेट में नीचे, राइट में नहीं, स्ट्रेट में नीचे लिखना है, राइट। ये दूसरा, तभी मैंने अभी स्टार्ट में मैंने कहा था न त था एक, न त, न और त लिखना था। अब यहाँ पर न तो फुल लिखना पड़ेगा, तो लिखेंगे न फुल, न is written full. अब इसके नीचे त लिखना है, त is written like this only because it is regarded from this end. ये त सिर्फ त के लिए इधर से स्टार्ट है और यहाँ से, क्योंकि वो लाइन मानी जाएगी त के लिए। So whenever you have to write त, त सिर्फ एक ही, दो नहीं, क्योंकि कभी कभी कंफ्यूजन होता है, आप ऐसे लिखते हैं त, ये गलत है, क्योंकि ये माना जाएगा ऊपर से एक लाइन और इधर से त। ये था दूसरा rule, when bottom letter touches the shirorekha at one point, तब बिल्कुल exact. When bottom letter has no shirorekha on the right side, तो ऑब्वियसली अब जो bottom letter has more than one point of contact, तो इसको कहाँ लिखेंगे हम? उसको लिखते हैं लेफ्ट साइड में विद it shirorekha. अपनी उसको इसमें शिरोरेखा दिखानी है, जैसे वर्ड है प श, प श लिखेंगे हम। अब प श के लिए पहले प हाफ है तो यहाँ फुल लिखेंगे, लिख लिया मैंने प। अब मुझे श लिखना है। अब हमें पता है श is touching, श में अपनी शिरो के शिरोरेखा के साथ दो जगहों पर टच करता है, तो रूल क्या है? लेफ्ट साइड में। अगर म होता तो म इधर से लिखते राइट साइड में, राइट, लेकिन इस वक्त श है, श is written like this, ये श है जो दो जगहों पर अपनी शिरोरेखा से टच करता है। सो श को हम कहाँ लिखेंगे फिर? श is on the left side with it shirorekha ऐसी प राइट, I can repeat, प श। ये तीन रूल्स है अभी। There are special rules also, conjunct special rules, वो हम बाद में करेंगे, लेकिन पहले आज मैंने बता दिया what is conjunct rule. In Shardalipi there is no concept of half letter. जब भी हाफ लेटर आएगा आपको लिखना है, जब देवनागरी से हम लिखेंगे तो हाफ लेटर को फुल लिखना है, और जो इसके नीचे लेटर, इसके बाद लेटर होता है, that is written below that letter. अब बिलो कैसे लिखेंगे? There are three conditions. पहला, अगर बॉटम लेटर जो हम बिलो लिखना है, हाफ लेटर के बाद जो लेटर है, if it has no shirorekha, तो बिल्कुल right side of the upper letter लिखना है। If it touch shirorekha at one point, बिल्कुल इसके नीचे, लेकिन इसकी शिरोरेखा अपनी नहीं दिखानी है। जब एक जगह पर है तो नीचे वाला लेटर है तो बिल्कुल शिरोरेखा नहीं लिखनी है। अगर अब more than one point of contact है तो it is written on the right side, sorry left side with it shirorekha. These are three rules. अब इसी रूल को हम आगे बढ़ाते हुए कुछ सपोज मैं लिखता हूं, let us suppose हम लिखेंगे कुछ वर्ड्स। मैं इच्छा लिख रहा हूं, ई च छ आ, इच्छा लिख रहा हूं। अब इस पहले ई, ई आपको पता है, जिससे फिर च है, च हाफ है तो यहां क्या लिखेंगे? Full. I am writing full च। अब छ मैं अलग से देखूंगा, छ के लिए कौन सा रूल है। छ तो अपनी शिरोरेखा के साथ एक जगह पर अटैच्ड होता है, सो रूल है बिल्कुल इसी के नीचे लाइन थोड़ी सी ले लो और छ। अब देख लीजिए आ जो है ये छ के साथ है, अब तो नीचे नहीं लिख सकते हैं। जो मात्रा होती है बिलो लेटर के साथ, this very important, ये हमेशा ऊपर लेटर के साथ ही लिखी जाती है। हमेशा जो बिलो लेटर लिखते हैं उसकी मात्रा हमेशा ऊपर लेटर के साथ लिखी जाती है। तो इच्छा हो गया, पहला एक वर्ड लिखा हमने। दूसरा सपोज लिखेंगे पुष्प, प उ श प, श और प, इसको हमने लिखना है। प सिंपल प उ उ, उ आपको पता छोटी सी ट्रायंगल प उ। अब श आधा है तो यहां लिखेंगे श फुल, श लिखा फुल। प, प हमें पता है प की कोई शिरोरेखा है ही नहीं, so according to rule it is written on the right side, तो हम राइट साइड में लिखेंगे।
प पुष्प, राइट। एक और वर्ड लिखते हैं, सपोज वर्ड लिखेंगे हम नेक्स्ट, हम लिखेंगे पत्नी, प त आधा न ई, पत्नी लिखेंगे हम। प प से कोई मतलब नहीं, प लिखेंगे। अब त लिखना है, त आधा है तो यहाँ पर त फुल लिखेंगे। Now the letter following त इज न। न अगर मैं अलग से लिखूंगा तो एक जगह से पर शिरोरेखा से टच है तो बिल्कुल नीचे लिखना पड़ेगा न। अब ई मात्रा ऊपर वाले लेटर के साथ, तो it is पत्नी। Let us write another word, जन्म। ठीक है, ज न आधा और म, जन्म लिखेंगे। ज, दिस is ज, ज। अब न आधा है तो न लिखेंगे फुल हम, न। अब म है, we know म हैज नो शिरोरेखा ऑफ इट्स ओन, तो म कहाँ कहाँ से लिखेंगे? रूल क्या है? राइट साइड। चलो, right. Let us take another word, Anand. अ आ न न द, आनंद। पहले आ लिखेंगे, दिस आ, फिर न नॉर्मल, कोई फर्क नहीं, न, फिर न आधा तो न फुल लिखेंगे। अब द, पहले हम द देखेंगे, the is written like this, तो द जो है it's touching it shirorekha at one point, so according rule बिल्कुल इसी के साथ लिखना पड़ेगा नीचे, तो इसी के साथ द दिखाना, कोई इसकी अपनी शिरोरेखा नहीं है। अ आ न न द, ये यहां से माना जाएगा इसका, यहां से द और यहां से पूरा यहां से हो गया आनंद, राइट। एक और एक और बताते हैं, सपोज मैं शमशान लिखूंगा, श आधा म श आ न इसको लिखते हैं श आधा तो श फुल लिखेंगे। अब म लिखना है because it's following that half letter in Devanagari, तो इसको नीचे लिखना है। म तो विदाउट शिरोरेखा है, सो राइट साइड में श म, then श आ, श आ न, शमशान, राइट। ये आज हमने बता दिया। There are some special rules as well, वो हम कल करेंगे। तो अभी तक हमने दिया, सपोज वस्त्र लिखना है, व स आधा त्र वस्त्र, सिंपल व पहले, स आधा है तो फुल। अब इसके नीचे लिखना त्र। अब त्र देखेंगे पहले त्र कैसे लिखते हैं, त्र तो त्र बिल्कुल इसी के साथ। त तो मैं आपको पता है, त मैंने कहा था this is त एंड this is र, it is वस्त्र, क्योंकि त्र त यहाँ से स्टार्ट होता है, इसका ध्यान रखना है। ये एक लाइन मानी जाती है, एक ये हो गई दूसरा, फिर इसके साथ र, वस्त्र। ये आज का लेसन हो गया कंजंक्ट रूल कैसे। I again repeat, in Shardalipi there is no concept of half letter. Whenever there is a half letter in Devanagari, we write it full in Shardalipi, and the letter that follows that half letter in Devanagari is written below that, that letter in, uh, Shardalipi. फिर मैंने कहा बिलो लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे। अब देखना है जो नीचे लेटर लिखना है, अगर उसमें शिरोरेखा नहीं है तो it's written on right side. If it is touching it is Shirorekha at one point, it's written exactly below without its Shirorekha. If it is touching it is Shirorekha at below letter. If below letter is touching it is Shirorekha at two or more points, then it's written on the left side with it is Shirorekha, right? फिर हमने कुछ एग्जाम्पल दे दिए, तीनों के एग्जाम्पल, फिर हमने कुछ वर्ड्स लिख लिए। It's all for the day. बहुत बहुत धन्यवाद।